हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हां, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं कि जो आप परेशान हो बहुत सालों से या बहुत दिनों से, बिस्तर से उठना मुश्किल हो रहा है, चलना घूमना अपना काम काज करना बहुत डिफिकल्टीज आपको फेस करना पड़ता है। अगर आप ग्रेड वन ग्रेड टू के लेवल पे हो, आप डेली संघर्ष करते हो, पेन किलर लेते हो, इंजेक्शन लगाते हो, डॉक्टर का चक्कर लगाते हो, अलग अलग समय पे आपको अस्पताल भी जाके वहां रहना भी पड़ता है दो चार दिन पांच दिन। दोस्तों, कई बार आपको डॉक्टर कह रहा है कि आप ऑपरेशन करवा लो, आपका ये बला जाएगा, मगर दोस्तों आपको कहना चाहूंगा कि ऑपरेशन हर एक चीज का समाधान नहीं है। तब तक आप संघर्ष करिए जब तक आपके शरीर में जान है, आपके हड्डियों में ताकत है और कहीं ना कहीं कोई ना कोई रास्ता आपके लिए खुला है। क्योंकि एक बारी कट पेट कर लेने के बाद कुछ नहीं बचता। हमारे पास कई लोग आते हैं, कोई कमर सर्जरी करा के आता है, कोई गर्दन सर्जरी, कोई घुटने को सर्जरी करा के आता है, मगर फिर भी कहता है कि मैं परेशान हूं। अगर सर्जरी सक्सेसफुल होता है तो फिर आप हमारे पास क्यों आते हो? मैं उनको पूछता हूं ना, नहीं सर अभी ये दर्द हो रहा है, फिर दोबारा हो रहा है, हमारा एल फाइव में तकलीफ हो रहा था, डॉक्टर ने कहा एल फाइव एस वन में, वहां से डिस्क हटा दिया, आप कह रहा है कि एल फोर एल फाइव में तकलीफ हो रही है, वहां पे डिस्क बाहर आ रही है, उसकी सर्जरी के लिए बता रहा है। परेशान होता है इंसान। घुटने में भी कई बार ऐसा होता है कि सर्जरी करा लेते हैं फिर भी बिस्तर से उठ के चलना मुश्किल होता है। तो मैं आपको ये सलाह देना चाहूंगा, अगर ये जो छोटी-छोटी प्रयोग आपको मैं बताता हूं, ये टाइम टेस्टेड है, ये लोगों पे सालों साल इस्तेमाल किया जाता है या फिर वो घर में इस्तेमाल करते हैं, उनको लाभ होता है, फिर वो हमसे शेयर करते हैं। तो ऐसा एक टिप्स आपको आज दे रहा हूं, वो है हल्दी का प्रयोग। पहले मैं आपको हल्दी और सौंठ का प्रयोग बताया था। ये जो पर्टिकुलर वीडियो में आपको करना क्या है कि आपको अच्छी हल्दी लेना है कम से कम तीन चम्मच। अगर क्वांटिटी थोड़ा बढ़ाना चाहो तो बढ़ा सकते हो, एक आध चम्मच और बढ़ा सकते हो। और खाने का चूना आप ले लीजिए थोड़ा सा, जिससे कि आप मिला पाओ हल्दी में। कोई पूछेगा कितना लें, अब मैं कहता हूं कि दो चार चुटकी आप ले सकते हो उसमें। इसको अच्छे से मिक्स कर लें, हल्का सा पानी डाल के, जब ये अच्छा लेप बन जाए तो दोस्तों आपको इसको हल्के हाथ दोनों घुटने में लगाना है, जिसमें सूजन है, जिसमें दर्द हो रही है, चारों तरफ से आप इसको लगा लीजिए, पूरा लेप के तरह इसको अच्छे से लगाएं। लगाने के बाद एक्स्ट्रा करना क्या है वो मैं बताने वाला हूं। उसमें आप देखे होंगे जो फिजियोथेरेपी सेंटर वगैरह जाते हो कभी फिजियोथेरेपी क्लिनिक में, वो लोग इंफ्रारेड लाइट आपके घुटने वगैरह में, कमर में डालते हैं जहां आपको दर्द होती है।
तो आपको ये लेप लगाने के बाद दोस्तों क्या करनी है, छह से सात मिनट एक एक घुटने पे आपको इंफ्रारेड लाइट डालनी है किसी के जरिए। लेप के ऊपर आप इसको डालें। इंफ्रारेड लाइट जब आप डालते हो दोस्तों चमत्कार होती है। ऐसे तो दर्द अगर सूजन में डायरेक्ट भी डालते हो उससे फायदा होता है, मगर जब इसमें डालोगे तो दोस्तों इसका जो रिजल्ट है, जो आपका हीलिंग क्षमता है, वो कम से कम फाइव टू सिक्स टाइम बढ़ जाती है दोस्तों। जो आपका ब्लड सर्कुलेशन है वो फास्टर हो जाता है, ऑक्सीजनेट हो जाता है जगह बहुत जल्दी, और हीलिंग प्रोसेस जो है वो और फास्टर हो जाता है। यानी रात भर आपका रिपेयरिंग अच्छे से होता है। डिनर के बाद आपको लेप लगानी है, इंफ्रारेड लाइट डालनी है, फिर उसको बैंडेज कपड़े से हल्के हाथ उसको बांध लेनी है या फिर सूती कपड़े से बांध लें। देन आफ्टर पूरा रात रहने दें, सुबह उठ के उसको बारिश और विंटर सीजन में गुनगुने पानी से साफ करिएगा, अगर समर सीजन है नॉर्मल पानी से आप साफ करिएगा। साफ अच्छे से करके पोंछ लें, तब जाके उसमें फिर से पांच पांच मिनट इंफ्रारेड लाइट डालिए दोनों घुटने में। अगर आपको एंकल में समस्या है, एंकल में भी आप सेम फार्मूला अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको कमर में प्रॉब्लम है, कमर में भी आप दोस्तों ऐसा लेप दे के उसको बैंडेज कपड़ा, चौड़ा बैंडेज कपड़ा लेके बांध सकते हो। टॉपिक आज घुटने का है तो मैं घुटने के ऊपर ही फोकस कर रहा हूं। तो आपको इस तरीके से दो बार लाइट डालनी है लेप के ऊपर और एक बार सुबह जो है लेप हटाने के बाद। दोस्तों आप हैरान रहोगे इसके रिजल्ट देख। एक महीने के अंदर आप देखोगे घुटना इतना अच्छा रिपेयर हो गया है कि आप एक तो अच्छे से चल पाओगे, उसका सूजन भी उतर गई होगी। और खान पीन में थोड़ा ध्यान रखिएगा। मेरी जो किताब है my health in my hand, वो आज ही दोस्तों मंगा के अपने घर रखो। किंतु परंतु कुछ नहीं है, एक महीने में दवाई में उड़ जाती है दो चार पांच हजार, देसी दवाई के चक्कर में एक एक महीने में पांच हजार आठ हजार रुपया खर्च हो रही है। एक किताब आपको रखनी है, तीन हजार सात सौ इसकी कॉस्ट है, ढाई हजार से ज्यादा टिप्स हैं, पूरी एक्यूप्रेशर की नॉलेज है, ढाई किलो से ज्यादा वजन की किताब भी है दोस्तों, बड़ी किताब है। ये एक हमारी प्रयास है, आप भी थोड़ा सा साथ दें, घर में रखो, इस्तेमाल करो। जो उपाय बताया जाता है उसको इस्तेमाल करना जरूरी है, किंतु परंतु कहीं पे नहीं है। पानी हर एक घंटा जरूर पिए। कई बार मैं आर्थराइटिस के पेशेंट को देखा हूं, केला दबा के खाते हैं, अरे मत खाओ ना, आम नहीं खाना है, कड़ी चावल नहीं खानी है, इस तरीके की चीजें अवॉइड ही करिए। डायरेक्ट कच्चा टमाटर मत लो, यूरिक एसिड वगैरह अपना जांच कर लो, आरए फैक्टर वगैरह देख लो, कहीं पॉजिटिव तो नहीं आ रहा है, इन्फेक्शन वगैरह लेवल क्या है वो देख लो। छोटी छोटी चीजों पे ध्यान देते रहोगे तो दोस्तों बात बनेगी। विटामिन डी थ्री आप देख लो, अगर कम है तो धूप में बैठा करो। कैल्शियम की लेवल अगर कम है तो कैल्शियम युक्त खाद्य बढ़ा दो, मैं कई वीडियो इस पर डाल के रखा हूं। इसके साथ साथ ऐसे जो आपको रास्ता बताता हूं उस रास्ते को भी दोस्तों फॉलो करो, अमल में लाओ, फिर देखोगे आपकी समस्या धीरे धीरे कम हो रही है, सूजन उतर रही है, अंदर रिपेयर हो रही है, हड्डियों में ताकत आ रही है। इसके कारण क्या होगा, जो मसल्स पे दबाव पड़ रहा था वो कम पड़ रही है, क्योंकि जितना आपके घुटने में तकलीफ बढ़ेगी उतना आपका अपर और लोअर दोनों मसल्स अफेक्टेड होंगे ही होंगे।
यानी काफ मसल्स में भी पेन जाएगा, थाइज मसल्स में भी पेन होगी। साथ साथ कमर का भी ध्यान रखें, कमर में भी कई बार नर्व कंप्रेस्ड हो जाती है, डिस्क वगैरह बल्ज होने के कारण आपका साइटिका नर्व भी अफेक्टेड होता है। घुटने के साथ साथ आप कमर का भी ध्यान रखोगे तभी जाके बात बनेगी। इसको हम लोग ट्रायंगुलर ट्रीटमेंट कहते हैं। बहुत समस्या बढ़ जाती है, बिल्कुल कहीं पे ठीक नहीं होती है। एक आध दिन के लिए, दो दिन के लिए आप मेरे पास आ सकते हो यहाँ दिखाने के लिए, और पूरी गाइडलाइन, पूरी किट वगैरह साथ में लेके जाके भी आप अपना इलाज घर बैठ के कर सकते हो। विदेश वगैरह में जो है वो मंगवा सकते हो बाई कोरियर। हम अपने तरफ से पूरा सपोर्ट कर रहे हैं। सपोर्ट का आप इस्तेमाल कैसे कर रहे हो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फोन ना करें, व्हाट्सएप करके समस्या पूछें। हमने कोशिश करते हैं इतने जो बहुत सारे व्हाट्सएप आ रहे हैं उसका जवाब देने के लिए, जहां नहीं दे पा रहे हैं एक दो बार और प्रयास करके भेजें, उसका जवाब आपको मिल जाएगी। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।